नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों, आज इस क्लास के माध्यम से अपने चैप्टर नंबर पाँच की exercise 5.1 का क्वेश्चन नंबर चार करेंगे। पिछले क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर तीन है वो कंप्लीट कर लिया। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी तो उस क्लास का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से क्वेश्चन नंबर तीन के लिए वो क्लास जरूर देख लेना। अगर आज की क्लास आपको पसंद आई तो आपसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। तो क्वेश्चन नंबर चार इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन कौन एपी है। एपी यानी कौन कौन सी इनमें से समांतर श्रेणी है। पंद्रह क्वेश्चन दिए गए हैं, वो बताना है। यदि कोई एपी यानी कोई भी इनमें से समांतर श्रेणी है तो उसका हमें सार्वंतर निकालना है, सार्वंतर यानी डी निकालना है और उसके आगे के तीन पद निकालने। इनके अंदर हमें क्वेश्चन के अंदर चार चार पद दिए गए हैं। अगर कोई भी इनमें से समांतर श्रेणी यानी एपी है तो उसका हमें सार्वंतर निकालना है और उसके आगे के तीन पद और निकालने हैं। ठीक है दोस्तों, कुछ बेसिक बातें पहले भी हम कर चुके हैं, मैं एक बार और बता देता हूँ। अगर कोई भी श्रेणी है वो एपी होती है, एपी यानी समांतर श्रेणी होती है, तो उनका सार्वंतर क्या होता है, समान होता है। सार्वंतर जिसे हम डी बोलते हैं वो क्या होगा, समान होगा। ठीक है, तो किस प्रकार हम सार्वंतर निकालते हैं इस क्वेश्चन में हम देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक इस प्रकार है कि दो चार आठ सोलह ये हमें एक श्रेणी दी गई है और हमें बताना है कि एपी है या नहीं। अगर एपी है तो इसका सार्वंतर निकालना है और आगे के तीन पद भी निकालने हैं। तो पहला पद ये हो गया जिसे हम ए वन बोलते हैं, ये कितना है, दो है। दूसरा पद कौन सा हो गया, ए टू कितना है, चार हो गया। ठीक है, ये तीसरा पद हो गया यानी ए थ्री कितना हो गया, आठ। ये अपना चौथा पद है यानी ए फोर कितना हो गया, सोलह हो गया। अब हमें सबसे पहले चेक करना है ये एपी है या नहीं। तो एपी के लिए हम क्या करते हैं, सार्वंतर निकालते हैं। अगर सार्वंतर समान आता है तो, तो क्या हो जाएगा, ये एपी हो जाएगा। अगर सार्वंतर समान नहीं आता है तो ये एपी नहीं होगा। तो सबसे पहले हम सार्वंतर निकालेंगे। तो सार्वंतर सार्वंतर डी वन, डी वन यानी जो पहले दो पद है ना, इन दोनों का अंतर। ठीक है, तो यानी बड़े में से छोटे वाला घटेगा, तो बड़ा कौन सा चार यानी दूसरे पद में से पहला पद घटेगा। तो डी वन बराबर क्या हो जाएगा, A two minus A one. A two कितना है ये देख लीजिए, यहाँ पे चार है। ठीक है, यानी दूसरा पद चार है और पहला पद कितना है, दो है। तो दूसरे पद में से पहला पद हम घटाएंगे, तो चार में से दो घटेगा तो कितना बचेगा, दो बचेगा। तो ये क्या हो गया, डी वन हो गया, यानी इन दोनों का अंतर हो गया। इसी प्रकार हम डी टू निकालेंगे, यानी इन दो का अंतर निकालेंगे। तो डी टू A three minus A two. A three कितना है? आठ है। आठ में से दूसरा पद घटेगा, दूसरा पद कितना है? चार है। तो आठ में से चार घटेगा तो कितना बचेगा? चार बचेगा। तो डी वन कितना मिला हमें? दो मिला, ठीक है। डी टू हमें कितना मिला है? चार मिला है। इसी प्रकार हमें तीसरा सार्वंतर निकाल लेंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा? डी थ्री। डी थ्री यानी चौथे पद में से तीसरा पद है वो घटाएंगे, ठीक है। तो चौथा पद यहाँ पे कितना है आप ये देख लीजिए, ये सोलह। सोलह में से तीसरा पद घटाएंगे तो ये कितना है? आठ है। सोलह में से आठ घटेगा तो कितना आ गया? आठ है आपका आ जाएगा। तो यानी कि डी थ्री कितना आ गया? आठ आ गया। तो आप यहाँ पे नोट करें एक बात है कि डी वन तो दो आया है, डी टू कितना है? चार आया है, डी थ्री कितना है? आठ है। क्या ये तीनों बराबर है क्या? दो चार आठ बराबर है क्या? तब आप बोलोगे ये सर बराबर नहीं है। तो यानी हम लिख देंगे कि डी वन, डी टू और डी थ्री ये तीनों क्या है? बराबर नहीं है। अगर बराबर होता है तो ये सिंबल लगाते हैं, बराबर नहीं है तो इसके ऊपर हम इस प्रकार क्रॉस कर देते हैं। तो यानी कि जो सार्वंतर है ना, डी वन, डी टू और डी थ्री ये तीनों क्या है? बराबर नहीं है। अगर सार्वंतर बराबर नहीं है तो क्या समांतर श्रेणी होगी क्या? तब आप बोलोगे सर अगर सार्वंतर बराबर नहीं है तो वो एपी भी नहीं होगी, ठीक है। तो हम लिख देंगे अतः सार्वंतर बराबर नहीं है तो अतः है जो हमें श्रेणी दी गई थी दो चार आठ सोलह एक एपी यानी एपी यानी समांतर श्रेणी नहीं है। अगर ये समांतर श्रेणी होती तो इसका हमें आगे के तीन पद और निकालने थे, लेकिन ये समांतर श्रेणी नहीं है तो इसके आगे की ओर हमें तीन पद नहीं निकालने हैं। तो ये आपका इसका क्वेश्चन नंबर एक हो गया। इसी प्रकार इसके सभी के सभी क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। तो ये हमें दिया गया था। सबसे पहले हमने सार्वंतर निकाल लिया। सार्वंतर जब हमें समान नहीं मिला तो हमें पता चल गया कि ये एपी नहीं है। अगर सार्वंतर समान आता, जैसे डी वन डी टू ये तीनों बराबर आते, जैसे ये चार है तो ये भी चार होता, ये भी चार होता, तो ये सार्वंतर समान हो जाता। सार्व अगर समान होता तो ये एपी होती, लेकिन सार्वंतर समान नहीं है तो ये एपी नहीं होगा, ठीक है। चलिए इसका सेकंड क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन के अंदर हमें श्रेणी दी गई है दो, पाँच बटा दो, फिर तीन है, फिर है सात बटा दो। हमें यह बताना है कि समांतर श्रेणी यानी एपी है या नहीं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले सार्वंतर निकाल लेंगे। सार्वंतर सार्वंतर सबसे पहले हम डी वन निकालेंगे। डी वन यानी कि दूसरे पद में से पहला पद घटाएंगे, तो यानी A two minus A one. A two यहाँ पे कितना है, दूसरा पद कितना हो गया, पाँच बटा दो हो गया, ठीक है। और ए वन कितना है, दो है। तो दोस्तों वैसे आप जानते हैं कि पाँच बटा दो का मीन्स कितना हो गया, ढाई, और ये कितना है, दो। ढाई में से दो घटेगा तो कितना बचता है, आधा बचेगा। लेकिन इसको आपको सही मेथड से भी करना है कि इन दोनों का हम क्या करेंगे, यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे तो इसके नीचे एक मान लेंगे, यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है, तो एलसीएम कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। दो में दो का भाग एक बार जाएगा और एक का गुणा पाँच होगा तो कितना आ गया, पाँच आ गया। माइनस का सिंबल हमने माइनस लगा दिया। एक का भाग दो में कितनी बार गया, दो बार। दो का गुणा जब दो से करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार। यानी ऊपर क्या हो गया, पाँच में से चार है वो घट रहा है और नीचे क्या है दो है। पाँच में से चार घटेगा तो कितना आ जाएगा एक बट्टा दो। यानी कि जो हमें डी वन का मान मिला है वो कितना मिला है, आधा मिला है। यही तो होगा, ढाई में से अगर दो घटेगा तो कितना आएगा, आधा आएगा। और किस प्रकार आपको करना है वो भी मैंने बता दिया। तो यानी डी वन डी वन का मान कितना आ गया, एक बटा दो आ गया। इसी प्रकार आपको डी टू डी थ्री निकाल लेना है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, डी टू निकालते हैं। डी टू यानी तीसरे पद में से दूसरा पद घटाते हैं, ठीक है। तो तीसरा पद कौन सा है, तीसरा पद ये रहा तीन है, और इसमें से दूसरा पद यानी पाँच बटा दो हमें घटाना है। वही आपको एलसीएम लेना है, तो इसके नीचे एक मान लेंगे, एलसीएम दो आ गया। एक का भाग दो में कितनी बार जाएगा, आप बोलोगे सर दो बार जाएगा, इसी दो का गुणा तीन से कर देंगे छः, माइनस का सिंबल तो हमने माइनस लगा दिया, ठीक है। फिर दो का भाग दो में कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा, एक का गुणा पाँच से करेंगे तो पाँच आ गया, यानी ऊपर कितना हो गया, छः में से पाँच घट रहा है, छः में से पाँच घटेगा तो कितना बचेगा, एक, नीचे क्या है दो। तो यानी डी टू का भी मान हमें कितना मिल गया, एक बटा दो मिल गया। यानी डी वन का मान भी कितना एक बटा दो है और डी टू का मान भी कितना है एक बटा दो, यानी अभी तक तो सारा अंतर बराबर आ रहा है। इसी प्रकार हम क्या करेंगे, डी थ्री निकाल लेंगे। डी थ्री यानी चौथे पद में से तीसरा पद हमें घटाना है। तो चौथा पद यहाँ पे अपना कौन सा है, ये है सात बटा दो। तो सात बटा दो में लिख रहा हूँ नीचे, ठीक है। फिर माइनस, फिर ये हमें क्या करना है, इसमें से तीसरा पद घटाना है, तीसरा पद कितना है, तीन है। तो आप देख लीजिए इस प्रकार चौथे पद में से हमें तीसरा पद है वो घटाना है। तो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपका, सात बटा दो में से यहाँ पे इसके नीचे एक मान लेंगे, एल से हम अपना दो आ गया, दो में दो का भाग देंगे एक बार जाएगा, उसी एक का गुणा आपको सात से करना है, तो ये कितना आ गया सात। फिर माइनस है, हम माइनस लगा देंगे। दो का एक का भाग एक के अंदर, दो के अंदर एक का भाग देंगे कितनी बार जाएगा, दो बार, दो का गुणा आपको तीन से करना है तो कितना आ गया, छः आ गया। तो सात में से छः घटेगा एक बचेगा, नीचे कितना है दो, तो यानी डी थ्री मान कितना आ गया, एक बटा दो आ गया। तो हम लिख देंगे कि डी वन बराबर है डी टू के और डी थ्री के, यानी तीनों मान बराबर है। तो अतः जो हमें श्रेणी दी गई है, श्रेणी कौन सी दी गई है, दो पाँच बटा दो, तीन सात बटा दो, एक ए पी है, ठीक है, ये ए पी है। ये हमें क्वेश्चन दिया गया था, सेकंड क्वेश्चन दिया गया था, इसमें ये हमें श्रेणी दी गई थी, हमें बताना है कि ए पी है या नहीं। तो इसके पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद, इसका हमने सारो अंतर निकाल लिया, तो सारो अंतर हमें एक बटा दो, फिर सेकंड सारो अंतर निकाला वो भी एक बटा दो, एक बटा दो मिला, यानी सारो अंतर बराबर है। जब भी सारो अंतर बराबर होता है तो वो क्या होती है, श्रेणी आपकी एक ए पी होती है। तो यानी यह क्या है, ए पी है। हमें क्वेश्चन में बोला गया था कि अगर कोई ए पी है ना, उसके आगे के तीन पद और निकालने हैं, तो यानी हमें डी फोर तक तो दिया गया, ए फोर तक तो हमें दिया गया है, तो आगे के तीन पद और निकालने हैं, तो यानी क्या निकालना है, पांचों पद निकालना है। तो पांचों पद निकालना है तो यानी चौथे पद में से चौथा पद कौन सा, ए फोर। अगर इसके अंदर हम सारो अंतर यानी डी जोड़ दें तो पांचों पद आ जाएगा, ठीक है।
तो चौथा पद कौन सा है? ये है आपका सात बटा दो, यही तो है, पहला पद है, ये दूसरा पद है, ये तीसरा है, ये चौथा पद है। इसके अंदर डी जोड़ देंगे, डी यानी सारो अंतर, सारो अंतर कितना है? एक बटा दो है। ये लीजिए हमने जोड़ दिया, क्योंकि सारो अंतर समान आ रहा है ना, एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो, तो इन दोनों का एलसीएम दो आ गया, ठीक है। दो का भाग दो में एक बार जाएगा, एक का गुणा सात से करेंगे तो सात आ जाएगा, प्लस का चिन्ह हमने प्लस लगा दिया। फिर ये दो है, दो का भाग दो में एक बार जाएगा, एक का गुणा एक से करेंगे तो एक आ जाएगा। तो सात रे कितना हो गया? आठ, आठ बटा दो, आठ में दो का भाग कितनी बार जाएगा? चार बार जाएगा। ये तो अपना पांचवा पद आ गया। इसी प्रकार इसके तीन पद निकालने हैं, तो यानी छठा पद और सातवां पद। छठे पद के लिए हम क्या करेंगे, पांचवा पद के अंदर डी जोड़ देंगे, तो पांचवा पद यानी ए फाइव के अंदर डी जोड़ देंगे तो छठा पद आ जाएगा। तो ए फाइव कितना है? चार है। इसके अंदर यानी डी जोड़ देंगे तो यानी एक बटा दो जोड़ देंगे। एलसीएम लेंगे, इसके नीचे एक मान लेते हैं, तो एलसीएम कितना आ गया? दो आ गया। दो एक के एक का भाग दो में कितनी बार जाएगा? दो बार जाएगा। दो का गुणा चार से होगा तो कितना हो गया? आठ आ गया। प्लस का सिंबल है बीच में तो हमने प्लस लगा दिया, ठीक है। दो का भाग दो में एक बार जाएगा, एक का गुणा एक से होगा तो एक आ जाएगा। तो ये कितना बना? नौ बटा दो बन गया। तो अपने पास छठा पद है वो कितना आ गया? नौ बटा दो आ गया। इसी प्रकार इसका सातवां पद निकाल लेंगे। सातवां पद निकालेंगे तो छठे पद यानी ए सिक्स के अंदर डी जोड़ देंगे। ए सिक्स कितना है? नौ बटा दो है। इसके अंदर डी यानी एक बटा दो जोड़ देंगे तो इन दोनों का एलसीएम दो आ जाएगा, क्योंकि ये दो है, ये दो, एलसीएम कितना आ गया? दो आ गया। दो का भाग दो में एक बार जाएगा, एक का गुणा नौ से करेंगे तो नौ आएगा, फिर प्लस का सिंबल हमने प्लस से लगा दिया, ठीक है। फिर दो का भाग दो में एक बार जाएगा और एक का गुणा एक से करेंगे तो एक आ जाएगा। तो नौ और एक कितना हो गया? दस, दस बटा दो। तो दस में दो का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? पाँच आ जाएगा। तो यानी आगे के हमें यहाँ तक की अपनी श्रेणी दी गई थी और आगे के हमें तीन पद निकालने थे, तो तीन पद कितना आ गया? ये चार आ गया, फिर नौ बटा दो आ गया और ये पाँच आ गया। ये इसके आगे के तीन पद हो गए। क्वेश्चन नंबर तीन है इसका, माइनस एक पॉइंट दो, फिर माइनस तीन पॉइंट दो, फिर माइनस पाँच पॉइंट दो, फिर माइनस सात पॉइंट दो। हमें बताना है कि एपी है या नहीं। अगर एपी है तो इसके आगे के हमें तीन पद और निकालने हैं। तो एपी है या नहीं इसका कैसे पता करते हैं? हम सार्व अंतर निकालते हैं। तो सार्व अंतर, सार्व अंतर डी वन निकालेंगे, तो डी वन निकालेंगे तो यानी इन दोनों का अंतर निकालेंगे तो यानी A two minus A one, A two कितना है यहाँ पे? माइनस तीन पॉइंट दो है, फिर ये माइनस का सिंबल तो ये हमने माइनस लगा दिया। फिर ए वन लिखेंगे तो ए वन भी क्या है? माइनस का एक पॉइंट दो है।
तो ये तो माइनस का तीन पॉइंट दो रहेगा, ये माइनस है और ये माइनस है, बीच में ब्रैकेट है, ब्रैकेट का क्या है, गुणा, तो माइनस का गुणा माइनस होगा तो क्या हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, प्लस का एक पॉइंट दो हो गया। ये माइनस इस माइनस से गुणा हो गया तो माइनस माइनस गुणा होकर प्लस बनाया तो हमने प्लस लिख दिया, आगे का मान हमने ऐसा का ऐसा लिख दिया। फिर ये कितना है, माइनस का तीन पॉइंट दो है और ये प्लस का एक पॉइंट दो है, तो यानी ये कितना ज़्यादा है आपका, दो ज़्यादा है, ठीक है, वो भी किसका, माइनस का, यानी इस दोनों को सोल्व करेंगे तो क्या बचेगा, माइनस का दो बचेगा। आप ऐसे देख लीजिए, तीन है और ये एक है, अगर माइनस का तीन है प्लस का एक है तो कितना बचेगा, माइनस का दो बचेगा, और ये दो से ये दो आपका है वो कट जाएगा, ठीक है। तो आपको सिंपल सी कैलकुलेशन है वो आती होगी। तो इसका सार्व अंतर यानी डी वन अपने पास कितना आ गया, माइनस दो आ गया। इसी प्रकार हम डी टू निकाल लेंगे। डी टू यानी तीसरे पद में से दूसरा पद घटाएंगे। यहाँ पे तीसरा पद कितना है, ये लीजिए आपका ये तीसरा पद है, ठीक है, ये कितना है, माइनस का पाँच पॉइंट दो है। इसमें से दूसरा पद घटाएंगे तो जो कि कितना है, आप खुद है माइनस का तीन पॉइंट दो है। ये माइनस तो ये वाला है और ये माइनस है इसके आगे दिया गया ना वो माइनस है, तो इसको सोल्व करेंगे तो पाँच पॉइंट दो माइनस और माइनस गुणा होके ये ब्रैकेट का मीन्स क्या होता है, गुणा होता है, ठीक है, तो ये गुणा होके क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, तो ये क्या बचेगा, प्लस का तीन पॉइंट दो बचेगा। तो इन दोनों को सोल्व करेंगे तो मान हमें कितना मिलेगा, माइनस का दो मिलेगा। आप इसको इस प्रकार कर सकते हैं, देख लीजिए माइनस का पाँच पॉइंट दो इसमें से हम घटा रहे हैं प्लस का तीन पॉइंट दो, तो यानी कि एक बार ये माइनस प्लस माइनस आप है वो भूल जाइए, यहाँ पे इस माइनस मान लेते हैं तो दो में से दो घटेगा तो ये तो क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट का फिर पॉइंट है, और ये क्या है आपका पाँच है और ये क्या है तीन है, तो पाँच में से तीन घटेगा तो यानी क्या बचेगा, दो बचेगा। अब यहाँ पे क्या है, उल्टा है अपना, तो यानी बड़ा मान है वो माइनस का है, तो यानी ये बचेगा वो भी किसका बचेगा, माइनस का बचेगा, ठीक है। बड़ा मान किसका है, माइनस का है, तो बचने वाला मान भी किसका होगा, माइनस का होगा। तो यानी कि जो डी टू का मान है वो भी अपने पास कितना है, माइनस का दो आया। इसी प्रकार हम डी थ्री निकाल लेंगे। डी थ्री यानी चौथे पद में से हम तीसरा पद है वो घटाएंगे। तो यहाँ पे चौथा पद हमें कितना दिया गया है, ये दिया गया है माइनस का सात पॉइंट दो, माइनस का सात पॉइंट दो। इसमें से तीसरा पद घटाएंगे तो तीसरा पद हमें कितना दिया गया, माइनस का पाँच पॉइंट दो है वो दिया गया। इसको हम सोल्व करते हैं, सोल्व करेंगे तो ये तो माइनस का सात पॉइंट दो लिख देंगे, माइनस माइनस ब्रैकेट का मीन्स गुणा तो होके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, पाँच पॉइंट दो बचेगा। अब आप यहाँ पे देख लीजिए, ये तो माइनस का सात पॉइंट दो है, ये प्लस का पाँच पॉइंट दो है, तो ज़्यादा कौन सा है, माइनस वाला ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है तब आप बोलोगे सर ये आप दो ज़्यादा है, यानी डी थ्री का मान है वो भी अपने पास कितना आ गया, माइनस का दो आ गया। आप यहाँ पे नोट करेंगे कि डी वन भी कितना आ रहा है, माइनस दो, डी टू भी कितना आ रहा है, माइनस दो, और डी थ्री भी कितना आ रहा है, माइनस का दो आ रहा है। तो हम लिख देंगे कि डी वन बराबर है डी टू के और डी थ्री के, ये तीनों मान क्या है, बराबर है। जब ये डी का मान बराबर होता है तो वो क्या हो जाएगी, आपकी श्रेणी हो जाएगी। तो हम लिख देंगे अतः अतः माइनस एक पॉइंट दो, माइनस तीन पॉइंट दो, माइनस पाँच पॉइंट दो, माइनस सात पॉइंट दो एक एपी एपी यानी समांतर श्रेणी है। ये तो हमसे पूछा गया था कि जो हमें श्रेणी दी गई है वो समांतर श्रेणी है या नहीं। ये हमें एक श्रेणी दी गई तो पूछा गया था कि समांतर श्रेणी है या नहीं, तो हमने डी का मान निकाल लिया। डी का मान अपने पास बराबर आया है, ठीक है। तो डी का मान बराबर आया तो हम लिख देंगे अतः ये हमें जो दी गई है वो क्या एक श्रेणी यानी एपी है, समांतर श्रेणी है। अगर ये समांतर श्रेणी होती है तो इसके आगे के हमें तीन पद और निकालने होती हैं, तो यानी ए फोर तक तो हमें दिया गया है, ये मान किसका ए फोर तक तो हमें दिया गया है, आगे के तीन पद निकालने हैं तो यानी A five, A six, A seven निकालना है। तो ए फाइव निकालते हैं, तो ए फाइव यानी ए फोर के अंदर हम सारों अंतर जोड़ देंगे। तो ए फोर कितना है, माइनस का सात पॉइंट दो है, इसके अंदर सारों अंतर कितना है, माइनस का दो है, ये जोड़ देंगे तो ये सात है और ये दो है तो कितना हो जाएगा, माइनस का नौ पॉइंट दो हो जाएगा। इसी प्रकार इसका हमें आगे का पद निकालना है तो वो कितना होता है, ए सिक्स। ए सिक्स यानी ए फाइव के अंदर हम डी जोड़ रहे हैं, ए फाइव के अंदर डी जोड़ रहे हैं, यहाँ पे हमने ए फोर के अंदर डी जोड़ा था, इसी प्रकार ए सिक्स के अंदर ए फाइव के अंदर हम डी जोड़ रहे हैं। तो ए फाइव कितना है, माइनस का नौ पॉइंट दो है, इसके अंदर डी को ऐड करेंगे तो डी कितना है, माइनस का दो है, इसको जोड़ेंगे तो नौ और दो कितना हो जाएगा, ग्यारह, माइनस का ग्यारह और ये कितना है, पॉइंट दो, ये आपका ए सिक्स हो गया। इसी प्रकार ए सेवन करते हैं, ठीक है, तो ए सेवन यानी A six plus D, A six plus D करेंगे तो कितना आ जाएगा अपने पास, ए सेवन आ जाएगा। ए सिक्स कितना है, माइनस का ग्यारह पॉइंट दो है और डी कितना है, माइनस का दो है, तो इनको जोड़ेंगे तो ये कितना आ जाएगा, माइनस का तेरह पॉइंट दो। ये आपका क्या हो गया, ए सेवन का मान आ गया। तो ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन है वो भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज हमने इसके तीन क्वेश्चन है वो सोल्व किए हैं। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके वो ज़रूर बता देना। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है, समझ में आया तो आप इसको लाइक और शेयर है वो ज़रूर कर देना। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन क्लास के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।